ये हमारे पास क्वेश्चन दे रखा है, among the following the number of aromatic compound is. इसमें एक भी हो सकता है और ज़्यादा भी हो सकते हैं उससे। ये क्वेश्चन है हमारा J double E advance two thousand seventeen का। तो देखो एरोमेटिक कंपाउंड पूछे हमसे। एरोमेटिक कंपाउंड के लिए कुछ प्रॉपर्टीज हैं, वो देख लेते हैं पहले। जो स्ट्रक्चर है वो साइक्लिक होना चाहिए, प्लेनर होना चाहिए, S P two hybridise carbon होना चाहिए उसमें, और हकल रूल फॉलो करना चाहिए। हकल रूल का मतलब है four n plus two pi electron means two pi electron, six pi electron, ten pi electron, fourteen pi electron and so on. ठीक है, अब देखो फर्स्ट वाला स्ट्रक्चर है, उसमें अगर हम इलेक्ट्रॉन काउंट करें तो इसमें two four six eight eight pi electron आएंगे। अब ये जो स्ट्रक्चर है हमारा, कंजुगेशन भी है इसमें, साइक्लिक भी है, लेकिन ये प्लेनर नहीं है। इसकी जो शेप जो प्रेजेंट होता है वो देखो कैसे होता है, ये ऐसे प्रेजेंट होता है। तो ये नॉन प्लेनर हुआ, मीन्स नॉन एरोमेटिक हुआ। अब देखिए सेकंड वाले में, इसमें कितने हैं, फोर पाई इलेक्ट्रॉन है। फोर पाई इलेक्ट्रॉन यहाँ पे देखो फोर पाई इलेक्ट्रॉन कहीं नहीं है, तो यहाँ पे फोर पाई इलेक्ट्रॉन का मतलब है वो रूल जो फॉलो कर रहा है वो कर रहा है फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन का। ये रूल कहाँ फॉलो होता है, ये सारी प्रॉपर्टी तो लगती लगती हैं, लेकिन उसके साथ हकल रूल ना लग के वो ये वाला लग जाता है, तो वहाँ लगता है ये एंटी एरोमेटिसिटी में। तो ये वाला जो कंपाउंड है हमारा ये एंटी एरोमेटिक है, A A means anti aromatic. अब थर्ड वाला देखते हैं। थर्ड वाले में देखो पाई बॉन्ड जो है सिर्फ एक है, मीन्स टू पाई इलेक्ट्रॉन है, हकल रूल फॉलो हो रहा है। बाकी यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, तो ये जो है सिर्फ टू पाई इलेक्ट्रॉन है, तो यहाँ हकल रूल फॉलो हो रहा है, साइक्लिक भी है, प्लेनर भी है, एस पी टू हाइब्रिडाइज भी है। तो ये वाला हुआ हमारा एरोमेटिक, ये एरोमेटिक हो गया। अब देखो इस वाले में ये वाला जो कार्बन है और ये वाला कार्बन है, ये दोनों एस पी थ्री हाइब्रिडाइज हैं। तो जब ये दोनों एस पी थ्री हाइब्रिडाइज हो गए मीन्स यहाँ एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन चाहिए एरोमेटिसिटी में। जब एस पी थ्री हैं तो ये हो जाएंगे नॉन एरोमेटिक।
अब ये वाला देखते हैं, देखो इसमें तीन पाई बॉन्ड है, means six pi electron. Six pi electron का मतलब हकल रूल फॉलो हो रहा है। बाकी साइक्लिक भी है, प्लेनर भी है, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन भी है। तो ये हो गया हमारा एरोमेटिक। अब इस वाले में देखते हैं, यहाँ पे देखो दो पाई बॉन्ड है, means four pi electron. Four pi electron Huckel rule follow नहीं हो रहा, वो four n pi electron rule follow हो रहा है, जो होता है एंटी एरोमेटिसिटी के लिए। तो ये वाला हो गया एंटी एरोमेटिक। अब ये वाला देखते हैं, इसमें देखो एक पाई बॉन्ड ये, एक पाई बॉन्ड ये और दो इलेक्ट्रॉन ये हो गए, तो कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन। तो ये हकल रूल फॉलो कर रहा है। बाकी साइक्लिक भी है, प्लेनर भी है, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन भी है। तो ये हमारा एरोमेटिक हो गया। तो अभी तक एरोमेटिक कौन कौन से हो गए, एक ये वाला हो गया, एक ये वाला हो गया और एक ये वाला एरोमेटिक हो गया। अब इसमें देखते हैं, सेम कंडीशन इसमें है जैसे इसमें थी। तो इसमें भी ये देखो एस पी थ्री हाइब्रिडाइज है, तो ये क्या हो गया, नॉन एरोमेटिक हो गया। अब इसमें देखते हैं, देखो इसमें भी कंजुगेशन है, इस रिंग में भी कंजुगेशन है, इस रिंग में भी कंजुगेशन है, तीनों रिंग में कंजुगेशन है। कंजुगेशन का मतलब एरोमेटिक होंगे। अगर ईच रिंग में बात करें तो सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है, तो ये तीनों रिंग एरोमेटिक होंगी, तो एक होल कंपाउंड एरोमेटिक होगा। तो देखो एरोमेटिक कौन कौन से आ गए, एक तो ये आया, एक ये आया, एक ये और एक ये। इसमें जो फोर कंपाउंड्स हैं वो एरोमेटिक होंगे।